नमस्कार दोस्तों, अगर आप लोग एक PF मेंबर है तो दोस्तों आज का यह वीडियो आप सभी PF मेंबर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं Epfo की एक ऐसी समस्या के बारे में बात करने वाला हूं जिसके बारे में मैंने तो अभी तक सुना नहीं था और नहीं देखा था। दोस्तों समस्या EPFO में आधार KYC को लेकर आया। दोस्तों आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों यह समस्या अगर आपके साथ नहीं है तो हो सकता है आप किसी दोस्त के साथ ये समस्या आए तो आप उसको समाधान बता सके, क्योंकि दोस्तों मैं इस वीडियो में आप लोगों को समाधान ही बताऊंगा जिससे कि वो जो प्रॉब्लम आ रहा है प्रॉब्लम सही हो सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और बताते हैं क्या समस्या आ रहा है। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप लोगों से निवेदन है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन के बटन को दबा दें, ताकि दोस्तों जब भी हम EPFO से रिलेटेड कोई नई वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंच सके। दोस्तों हमारे चैनल पर EPFO से रिलेटेड नए अपडेट सबसे पहले अपलोड किए जाते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और बताते हैं क्या है प्रॉब्लम और कहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों प्रॉब्लम के बारे में जानने के लिए हम EPFO के लॉगिन वाले पोर्टल पर आ चुके हैं और सबसे पहले यहाँ पर अपना अकाउंट लॉगिन कर लेते हैं, UAN नंबर डाल लेते हैं, पासवर्ड डाल लेते हैं और कैप्चा डालकर लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आप लोगों के सामने आता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को व्यू वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे आप लोगों को सर्विस हिस्ट्री देखने को मिलता है, यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों जितनी भी कंपनी में आपने काम किया है उस सभी कंपनी का यहाँ पे हिस्ट्री आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, इस मेंबर ने केवल एक ही कंपनी में काम किया है, तो यहाँ पे दोस्तों एक ही कंपनी उनका देखने को मिल रहा है। अगर आपके केस में हो सकता है कि यहाँ पे आपने ज़्यादा कंपनी में काम किया हो तो ज़्यादा कंपनी देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इस PF मेंबर का यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट मेंबर आईडी देखने को मिलेगा और यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट आईडी देखने को मिलता है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डेट ऑफ ज्वाइनिंग देखने को मिल रहा है। तो ये डेट ऑफ ज्वाइनिंग यहाँ बताया गया है कि छब्बीस आठ दो हज़ार सत्रह को इन्होंने कंपनी ज्वाइन किया था और डेट ऑफ एंडिंग जो है यहाँ पे तीस सात दो हज़ार बीस है, यानी कि तीस सात दो हज़ार बीस को इन्होंने कंपनी छोड़ दिया था। अब दोस्तों चलते हैं KYC वाले सेक्शन पर। तो KYC वाले सेक्शन में जाने के लिए हम मैनेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और KYC वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पे KYC वाले सेक्शन पे आ चुके हैं और यहाँ पे आप लोग करंट एक्टिव KYC देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि इनका पैन KYC जो है अप्रूवल है, बैंक KYC जो है वो भी अप्रूवल है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे उनका आधार KYC कहीं भी देखने को नहीं मिली। इस PF मेंबर का इसके UAN के साथ आधार नंबर कहीं भी आपको ऐड नहीं है, कि आधार KYC कहीं भी नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आधार KYC आपको कहीं भी देखने को नहीं मिल रहा। दोस्तों अब इनके जो uan portal पर आधार KYC क्यों नहीं है, चलिए आपको बताता हूँ। क्योंकि दोस्तों पहले क्या होता था कि पहले आधार KYC ज़रूरी नहीं था। जो अगर आपके UAN के साथ आधार नंबर लिंक हो या ना हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। आप uan portal पर जाकर सब काम कर सकते थे, अपना PF विड्रॉवल कर सकते थे, KYC कर सकते थे या PF ट्रांसफ़र कर सकते थे। लेकिन दोस्तों 2021 में EPFo ने आधार को UAN से लिंक करना अनिवार्य कर दिया था। सन 2021 में EPFo ने बता दिया था कि UAN को आधार कार्ड से लिंक करना अनिवार्य है। अब दोस्तों इनका आधार UAN के साथ इसलिए लिंक नहीं है क्योंकि इन्होंने 2020 में ही नौकरी छोड़ दिया था, यानी कि 2021 में EPFO ने जो नियम लागू किया था उससे पहले ही इन्होंने नौकरी छोड़ दिया था। उसके बाद इन्होंने कहीं भी कभी भी कोई नौकरी नहीं किया। 2020 में नौकरी छोड़ने के बाद इन्होंने दूसरी कंपनी कभी भी ज्वाइन नहीं किया। अब दोस्तों ये 2023 में इन्होंने नई कंपनी ज्वाइन किया और नई कंपनी जब ज्वाइन किया तो अपने एम्प्लॉयर को बताया कि मेरे पास पहले से UAN नंबर है। तो इनके एम्प्लॉयर ने जो है इनका आधार कार्ड से UAN नंबर निकालने की कोशिश किया तो आधार कार्ड से UAN नंबर नहीं निकला। तो दोस्तों इनके एम्प्लॉयर ने इसको बताया कि आपका UAN नंबर शो नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इन्होंने क्या किया कि इन्होंने कागज़ पर लिख के UAN नंबर अपने एम्प्लॉयर को दे दिया कि ये मेरा UAN नंबर है और इस पर आप पैसा जमा कीजिए। तो एम्प्लॉयर ने बोला कि जो हम कागज़ पर लिख के UAN नंबर नहीं लेंगे, आप अपना जो है uan portal पर जाइए। uan portal पर जाने के बाद नौ UAN करके जहाँ पे आप UAN नंबर निकालते हैं, नौ UAN करके वहाँ पे जो है सर्च कीजिएगा। वहाँ पे अगर आपका UAN नंबर निकल जाता है तो उसका प्रिंट लेके आइए, हम इस पर PF का पैसा जमा कर देंगे। अगर प्रिंट लेके नहीं आएंगे उसका निकाल कर तो हम PF का पैसा जमा नहीं करेंगे इस UAN पे। दोस्तों अगर आप लोगों को नहीं पता कि UAN नंबर किस प्रकार से आधार कार्ड से निकालते हैं तो दोस्तों आप लोगों को एंड में स्क्रीन में आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा, वहां से वीडियो पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। अगर आपकी कंपनी ने आपको UAN नंबर नहीं दिया है या UAN नंबर आप भूल चुके हैं तो किस प्रकार अपना UAN नंबर आप निकाल सकते हैं, पूरी जानकारी इस वीडियो में दिया गया है। तो एंड स्क्रीन में आपको वीडियो मिल जाएगा। अब दोस्तों इस मेंबर ने तो पूरी कोशिश कर लिया UAN नंबर निकालने का, लेकिन नहीं निकला। तो दोस्तों इसी मेंबर ने मुझसे कांटेक्ट किया और मुझे बताया कि जो मेरा UAN नंबर आधार कार्ड से नहीं निकल रहा है और मैंने PF का पैसा विड्रॉवल किया है। जब दोस्तों मैंने इसका UAN नंबर चेक किया तो यहाँ पे देखा कि इनका आधार कार्ड KYC है ही नहीं, तो आधार कार्ड से इनका UAN नंबर कैसे निकलेगा। अब दोस्तों जो इनके साथ प्रॉब्लम है, हो सकता है कि आपके किसी दोस्तों के साथ ये प्रॉब्लम हो या आपके किसी जान पहचान वाले के साथ ये प्रॉब्लम हो। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये प्रॉब्लम अगर आप लोगों के किसी मेंबर के साथ आ रहा है, आपके किसी साथी के साथ आ रहा है, तो दोस्तों इसको जल्द से जल्द सही करवा ले। अगर दोस्तों आपकी किसी जान पहचान वाले ने भी 2021 से पहले नौकरी छोड़ा है और 2023 में कहीं नौकरी करने के लिए जा रहे हैं तो वो उनका UAN नंबर में एक बार अपना आधार KYC ज़रूर चेक कर ले, क्योंकि अगर आपका आधार KYC complete नहीं होगा तो आप PF का पैसा नहीं निकाल पाएंगे, नहीं PF का पैसा ट्रांसफ़र कर पाएंगे, EPFO में किसी प्रकार का कोई भी करेक्शन नहीं कर पाएंगे, पासवर्ड तक चेंज नहीं कर पाएंगे दोस्तों। तो इसलिए आप लोगों को, को सबसे पहले अपना आधार KYC देख लेना है कि कंप्लीट है या नहीं है। हो सकता है कि अगर आपका आधार KYC complete ना हो तो आपका UAN नंबर जो है लॉगिन ही ना हो, UAN नंबर बंद कर दिया गया हो और वहाँ पे आपको बता दिया गया हो कि इस डिस्प्ले पे लिखा हुआ आता है कि तो आपका UAN आधार से लिंक नहीं है, जिस कारण से आपका UAN बंद कर दिया गया। लेकिन इस मेंबर का UAN अभी तक बंद नहीं हुआ है दोस्तों।
तो यहाँ पे आप लोगों को जो है UAN खुला हुआ दिख रहा है। दोस्तों बहुत सारे PF मेंबर का आधार से UAN लिंक नहीं था तो वे EPFO पोर्टल पर लॉगिन ही नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन दोस्तों इस मेंबर का तो ऐसा नहीं है, इनका लॉगिन हो रहा है और इनका आईडी पासवर्ड डालने के बाद जब लॉगिन बटन पर क्लिक करते हैं तो लॉगिन हो जाता है, लेकिन यहाँ पर तो देखते हैं इसका आधार KYC है ही नहीं। दोस्तों आपके भी PF अकाउंट में आधार KYC कंप्लीट नहीं है तो दोस्तों इसके लिए आप लोग क्या करना है कि जिस कंपनी में आप काम कर रहे हैं उस कंपनी के एम्प्लॉयर से आपको बात करना है, उनको कहना है कि सर मेरा जो है uan पोर्टल में आधार KYC कंप्लीट नहीं है, आधार KYC कर दीजिए। उनको दोस्तों आपको क्या करना है कि अपने आधार कार्ड का फोटोकॉपी दे देना है और उनको कहना है कि हमारा आधार KYC कंप्लीट कर दिएगा, एप्लीकेशन लिख के भी दे दीजिएगा उनको रिक्वेस्ट के लिए, और उनसे अपना आधार KYC ऐड करवा लीजिए। आपकी कंपनी जो है आपका आधार KYC कर देगा। अगर दोस्तों आपकी कंपनी आपके बार बार रिक्वेस्ट करने पर भी आपका आधार KYC कंप्लीट नहीं कर रहा है और आपको काम करते हुए एक दो महीना से ज़्यादा हो चुका है तो दोस्तों आपको क्या करना है, अपने एम्प्लॉयर को कहना है कि सर आप अगर आधार KYC नहीं कर रहे हैं तो मेरा नया UAN नंबर जनरेट कर दीजिए मेरे आधार कार्ड के द्वारा, आपका एम्प्लॉयर कर देगा। दोस्तों अगर आपका एम्प्लॉयर जो है आपका UAN नंबर जनरेट नहीं कर रहा है तो आप खुद के द्वारा जो है नया UAN नंबर जनरेट कर सकते हैं UAN के लॉगिन वाले पोर्टल पर जाकर, और उस UAN नंबर को आप अपने एम्प्लॉयर को दिया और बोले कि इस UAN नंबर पर हमारा PF का पैसा जमा कीजिए। अगर दोस्तों आपके UAN के साथ आधार लिंक नहीं है और आपका PF का पैसा उसी UAN नंबर में जमा हो रहा है तो दोस्तों आपको बता दें कि आपको पैसा निकालने में बहुत दिक्कत होने वाला है, इसलिए अपने आधार कार्ड को अपने UAN के साथ लिंक ज़रूर कर लें। तो दोस्तों ये थी छोटी जानकारी जो आप लोगों को बताना था। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि अगर उनके साथ भी इस तरह का प्रॉब्लम हो, अगर दोस्तों उनके साथ भी इस तरह का प्रॉब्लम हो तो उनको भी इसकी सोल्यूशन मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।